Hadoop ecosystem एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है जिसके ऊपर एग्जाम में 10 मार्क का क्वेश्चन आने के बहुत ज़्यादा चांसेस है। इसीलिए बस अगले कुछ ही मिनट्स में मैं आपको इसका एक ईजी एक्सप्लेनेशन देने वाला हूँ। सबसे पहले तो आपको ये जानना पड़ेगा कि Hadoop Ecosystem एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो Big Data के प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए बनाया गया है। Hadoop Ecosystem में होते हैं बहुत सारे टूल्स और बहुत बार ऐसा होता है कि हडूप जो है वो अकेला आपके प्रॉब्लम्स का पूरी तरीके से सोल्यूशन नहीं दे पाता और इसीलिए आपको इन टूल्स का इस्तेमाल करना पड़ता है depending on what your problem is, right. अब एक एक करके मैं इन टूल्स को समझाऊंगा। सबसे पहले मैं शुरुआत करूंगा from HDFS and MapReduce, दोनों को एक साथ समझाऊंगा क्योंकि दोनों के दोनों एक ही जगह पे लाई करते हैं। अब सबसे पहले तो आपको ये समझना पड़ेगा कि ये जो है ये हमारा Hadoop architecture है, ठीक है। अब Hadoop architecture में दो सबसे मेजर कंपोनेंट्स होते हैं, एक होता है MapReduce और दूसरा होता है HDFS। MapReduce के अंदर दो मेजर कंपोनेंट्स होते हैं, एक होता है टास्क ट्रैकर, दूसरा होता है जॉब ट्रैकर। और HDFS के अंदर दो इंपॉर्टेंट कंपोनेंट्स होते हैं, एक होता है डेटा नोड और दूसरा होता है नेम नोड। अब अगर एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा गया तो HDFS के अंदर आपको HDFS क्या होता है वो एक्सप्लेन करना पड़ेगा इन शॉर्ट, then उसके बाद आपको डेटा नोड और नेम नोड एक्सप्लेन करना पड़ेगा। और MapReduce के अंदर आपको MapReduce क्या होता है वो एक्सप्लेन करना पड़ेगा इन शॉर्ट, एंड उसके अंदर task tracker and job tracker को एक्सप्लेन करना पड़ेगा सब इन शॉर्ट, ओके, क्योंकि एग्जाम में इनके ऊपर डिटेल में भी क्वेश्चन आ सकता है। वैसे तो आपको नोट्स में सारी की सारी चीज़ें लाइक एग्जैक्टली आपको कैसे लिखना है वो मिल जाएगी, बट फिर भी अब एक छोटा सा एग्जाम्पल लेंगे हम लोग और उसके सहारे हम इन इस पूरे आर्किटेक्चर को अच्छे से समझ लेंगे। अब मान लेते हैं कि यूट्यूब में 200 चैनल्स है और यूट्यूब को इन 200 चैनल में से एक ऐसा चैनल ढूंढ निकालना है जिसमें सबसे ज़्यादा वीडियोस अपलोडेड है। तो अभी 200 चैनल्स का जो डेटा है वो जॉब ट्रैकर इन उसके स्लेव नोड्स में डिवाइड करेगा, ओके। अब डिवाइड करने के बाद हर नोड को अपना एक पीस ऑफ डेटा मिलेगा, राइट। अब इस नोड को पकड़ के चलते हैं। अब इस नोड को जो भी पीस ऑफ डेटा मिलेगा वो डेटा नोड में स्टोर होगा और उसके ऊपर प्रोसेसिंग कौन करेगा? Task tracker. प्रोसेसिंग कैसे करेगा? उसके पास एक लॉजिक होगा जिसकी मदद से वो ये फाइंड आउट करेगा कि उसको जो पीस ऑफ डेटा मिला है उसमें कौन सा ऐसा चैनल है जिसमें सबसे ज़्यादा वीडियोस अपलोडेड है। फाइंड आउट करने के बाद वो वापस जॉब ट्रैकर को दे देगा। अब ये जो प्रोसेसिंग का जो प्रोसेस है वो पैरेलली चल रहा होगा, ओके। मतलब ये इसको जो पीस ऑफ डेटा मिला है उसमें से कौन सा चैनल है जिसमें सबसे ज़्यादा वीडियोस अपलोड है वो फाइंड आउट करेगा, ये भी करेगा, ये भी करेगा, ओके, पैरेलली कर रहे होगे। और प्रोसेसिंग होने के बाद सब अपने अपने रिजल्ट्स जॉब ट्रैकर को देंगे और जॉब ट्रैकर उन रिजल्ट्स को कंबाइन करके आउटपुट निकालेगा, ठीक है। अब जॉब ट्रैकर क्या करता है? डेटा को डिवाइड करने का काम वगैरह ये जॉब ट्रैकर का होता है, ओके। मतलब सिर्फ ये काम नहीं होता है, और भी बहुत सारे काम होते हैं, जैसे कि वो वो ये चाहता है कि ये नोड्स जो उसका काम है वो एक पर्टिकुलर टाइम लिमिट के अंदर करे, ओके। देन वो प्रायोरिटी के हिसाब से भी काम को डिवाइड करता है बहुत बार।
अब ये जॉब ट्रैकर करता है, टास्क ट्रैकर क्या करता है, जो भी पीस ऑफ डेटा उसे मिला है उसको प्रोसेसिंग करने का काम टास्क ट्रैकर करता है। डेटा नोड क्या करता है, उस डेटा को स्टोर करने का काम डेटा डेटा नोड करता है। देन नेम नोड क्या करता है, अब जब भी डेटा डिवाइड होकर इन नोड्स के पास जाता है तो कौन सा पीस ऑफ डेटा किस नोड के पास गया है वो इंफॉर्मेशन नेम नोड के पास होता है। ओके, बस यही नहीं और भी बहुत सारी चीज़ें नेम नोड करता है, जैसे कि फॉर एग्जाम्पल एक फाइल के तीन कॉपीज बनते हैं, ओके, और कौन सा कॉपी किस नोड में गया है वो भी इंफॉर्मेशन नेम नोड के पास होता है। तो बेसिकली MapReduce हो गया, जॉब ट्रैकर टास्क ट्रैकर क्या करता है दोनों समझ गया आपको, एंड HDFS क्या होता है ये दोनों दोनों क्या करता है आपको समझ गया। ओके, अब आगे बढ़ते हैं, Flume के पास आते हैं हम लोग। अब Flume क्या होता है, it is a data ingestion tool in HDFS, मतलब इसकी मदद से हम डेटा को HDFS के अंदर इंजेस्ट कर सकते हैं। डेटा कोई भी प्रकार का हो सकता है, अनस्ट्रक्चर्ड डेटा हो सकता है, स्ट्रक्चर्ड डेटा हो सकता है या सेमी स्ट्रक्चर्ड डेटा हो सकता है। और इसका एक एग्जांपल मतलब हम Flume की मदद से सोशल मीडिया के अंदर से डेटा एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं और HDFS के अंदर डाल सकते हैं। Flume की मदद से आप ऐसे सर्विसेज जिसमें बहुत ज़्यादा लॉग्स जनरेट होता है ऐसे सर्विसेज में से डेटा एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं और HDFS में डाल सकते हैं, ठीक है। और जो हमारा Flume होता है बहुत ज़्यादा रिलायबल होता है, बहुत ज़्यादा फॉल्ट टॉलरेंट होता है और इसकी वजह से Flume का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा लोग करते हैं और बहुत ज़्यादा तादाद में Flume का इस्तेमाल होता है। Apache Hive के ऊपर आता है, it is an open source data warehouse system for, इसके तीन फंक्शंस होते हैं, एक होता है क्वेरिंग डेटा, दूसरा होता है एनालाइजिंग डेटा और तीसरा होता है समराइजिंग डेटा। और ये जो डेटा है वो लार्ज सेट ऑफ डेटा होता है, मतलब लार्ज डेटा सेट होता है और कहाँ पे स्टोर होता है, एच फाइल्स में, मतलब हडूप फाइल्स में। देन ये क्या यूज करता है, HQL use करता है, मतलब high Hive QL. Hive QL कैसे जनरेट होता है, Hive plus SQL is equal to Hive QL. और इसीलिए कहा जाता है कि हमारा जो हाइव है it is a SQL like query language. Okay, और इसका एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फीचर होता है कि ये हाईली स्केलेबल होता है। अब हम आते हैं HBase के ऊपर। जब मैं traditional data versus big data समझा रहा था, मैंने बोला था traditional data RDBMS में स्टोर होता है। RDBMS मतलब रिलेशनल डेटाबेस। बट जैसे जैसे ज़माना आगे जाता गया वैसे वैसे ये जो डेटा है वो बहुत ज़्यादा बढ़ता गया और इसीलिए हमारे पिक्चर में आया हडूप। ओके, बट अगर डेटा हडूप में स्टोर्ड है और अगर सपोज मुझे एक पर्टिकुलर रिकॉर्ड फेच करना है तो उसके लिए मुझे बहुत ज़्यादा दिक्कतों का सामना करना पड़ता था। फॉर एग्जांपल उसके लिए मुझे पूरा का पूरा HDFS scan करते बैठना पड़ता था। ओके, तो एक लिमिटेशन है वहाँ पे, मैं quick random access to huge amount of data नहीं कर पाता था। ओके, तो इसी लिमिटेशन को दूर करने के लिए आता है हमारा HBase. HBase क्या करता है? It is a distributed column oriented database build on top of Hadoop file. It is designed to provide quick random access to huge amount of data. इसकी मदद से मैं ह्यूज अमाउंट ऑफ डेटा में कोई भी अगर मुझे रिकॉर्ड चाहिए, कुछ भी दूध चाहिए, तो उसको क्विकली रैंडमली एक्सेस कर पाता हूँ। ओके, ये होता है HBase. अगला टूल है Mahout. मशीन लर्निंग एल्गोरिदम्स को बिग डेटा के ऊपर इंप्लीमेंट करना बहुत ज़्यादा आसान हो जाता है with the help of Mahout. अब Mahout के तीन टेक्निक्स है you can say, एक recommendation, classification and clustering. Recommendation का मतलब अगर तुम और तुम्हारे दोस्त नेटफ्लिक्स बहुत ज़्यादा देखते हैं और सपोज फॉर एग्जांपल तुम्हारे दोस्त ब्रेकिंग बैड या मनी हाइस्ट या how I met your mother या एलीट, ये चार पांच वेब सीरीज बहुत ज़्यादा देखते हैं और इनमें से एक या दो तुम्हें भी रिकमेंड हो गई या सब तुम्हें भी रिकमेंड हो रहा है, तो इसके पीछे Mahout का हाथ हो सकता है। सेकेंड इज क्लासिफिकेशन, मतलब अगर सपोज तुमने एक ईमेल को स्पैम में भेज दिया, स्पैम क्लिक कर दिया, तो अगली बार जीमेल क्या करेगा, उसको स्पैम सेक्शन में डाल देगा ताकि वो तुम्हें बार बार परेशान ना कर सके। तो बेसिकली जीमेल ने उसको एज अ स्पैम क्लासीफाई कर दिया, क्लासिफिकेशन पीछे के पीछे वो है। And third is clustering. Clustering का मतलब चीज़ों को, मतलब एक तरीके के चीज़ों को एक क्लस्टर में या एक ग्रुप में डालना, उसको क्लस्टरिंग कहते हैं। अब अगला टूल है Pig. ये एक डेटा प्रोसेसिंग टूल होता है और उसकी खुद की एक लैंग्वेज होती है जिसको हम कहते हैं Pig लैटिन। ये एक स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज है और इसका खुद का एक कंपोनेंट भी होता है जिसको हम कहते हैं Apache Pig इंजन। ये क्या करता है, ये उन Pig लैटिन स्क्रिप्ट्स को एक्सेप्ट करता है और एक लाइन जो Pig लैटिन में लिखी है is equal to hundred lines जो जावा में लिखी है, और इसलिए Pig लैटिन ये बहुत ज़्यादा ईजी होता है, बहुत ज़्यादा फेमस है और इसमें बहुत ज़्यादा कम मेहनत करनी पड़ती है। इट इज़ लाइक पाइथन वगैरह, okay, but in in this in this subject, okay, इसलिए Pig बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और जिन लोग को वो सब ढिमका फलाना लैंग्वेज नहीं आती है उनके लिए Pig ये बहुत ज़्यादा लाइक भगवान काइंड ऑफ थिंग साबित हुई, और इसलिए उन लोग को ये Pig जानवर भी बहुत ज़्यादा पसंद है। मुझे भी बहुत ज़्यादा पसंद है जानवर। मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ कि आपको कौन सा जानवर पसंद है, और मुझे कमेंट सेक्शन में ये भी बताओ कि आपको कौन सी वेब सीरीज़ पसंद है। मुझे आजकल मैं वेब सीरीज़ वगैरह देखता हूँ कभी कभी, तो मैं बहुत ज़्यादा वेब सीरीज़ में के तलाश में होता हूँ, बहुत ज़्यादा नए नए वेब सीरीज़ के तलाश में होता हूँ। इसलिए मुझे बताओ कि कौन सी वेब सीरीज़ देखनी चाहिए, मुझे रिकमेंड करो, और कौन से type, thriller and action. Okay, अब हम Sqoop के ऊपर जंप करेंगे। अब Sqoop क्या करता है, दो चीज़ें करता है। एक तो imports structured data from RDBMS to HDFS in Hadoop, and दूसरा उसका उल्टा, exports structured data from HDFS to RDBMS। And now the last is Zookeeper. ये जो है ये पूरा का पूरा जू ही है। ये Pig है, वो हाथी को चलाने वाला है, ये खुद हाथी है, ये मधुमक्खी है, फिर क्या ये आधा हाथी आधा मधुमक्खी है। ओके, तो ये पूरा का पूरा जू है। उन जू में जितने भी सारे जानवर हैं उनको एक साथ रखने वाला भी तो चाहिए।
तो इसलिए हमारे पिक्चर में आता है as a hero zoo keeper. Zoo keeper क्या करता है? जू कीपर के वजह से ये सब एक दूसरे के साथ कोऑर्डिनेट करते हैं depending on what the problem is. Okay, अब जू कीपर ये इंश्योर करता है कि ये टूल्स एक दूसरे के साथ आसानी से कम्युनिकेट कर सके, ओके, और इनके बीच में कोई भी इंटरप्शन ना आए। क्यों? ताकि सारे के सारे एक साथ काम करेंगे तो जो हमारा काम है, जो हमारा टास्क है, वो इजीली पूरा हो जाएगा। ठीक है, अब मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ कि आपको वीडियो कैसे लगा। नोट्स बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और ये हमारी प्लेलिस्ट है। आपके लिए मैंने इतना बड़ा वीडियो बनाया, इसलिए I think that कि एक लाइक तो बनता है और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। ये हमारा प्लेलिस्ट है, एक बार फिर से कह रहा हूँ, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्लेलिस्ट है, यहाँ पे आपको सारे के सारे वीडियोस मिल जाएंगे। ओके, और अगर आप चाहो तो आप इस प्लेलिस्ट को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हो, इससे हमारे भाइयों की बहुत ज़्यादा मदद होगी। ठीक है, thank you for watching this video and have a nice day. Bye bye.